हेलो वाइटिवन वेल्मकिम तो माई यूट्यूब चैनल जेकी टूटोरियल स्टुएंट्स हम कर रहे थे क्लास एर्थ के मैस चेप्टर 6 तैट इस स्केयर एंड स्केयर रूर्स जिसमें हमने एक्षाई 6.1 और 6.2 के बारे में डिसक्स किया ता लास्त ताइम आज हम डिसक् चैनल पर नहीं है मेरे वीडियो को फिर्स टाइम देख रहे हैं वो प्लीज से सब्सक्राइब करना मुलें सो लाइटर स्टार्ट फॉस्ट कोशन है आपका वाट कुट बीदा पॉसिबल वांस डिजिट और स्केयर रूट अगर आप इन नंबर्स के क्या निकालेंगे स्क कुन सा नंबर आएगा देखिए हमने पहले ही किया था इस पर वांड में डिसकस किया था मैं इसके बार में कि जब भी हम किसी नंबर का स्केयर करते हैं तो उसके इन डिजिट पर कुन सा नंबर आते हैं 014569 बस यही आपने चेक करना है जब भी इनके लास्ट में ये कुन से दो नंबर को मुल्टिप्लाई करके आपका बाइन आता है एक तो कवान नाता है दूसर नाइन नाइन से एटी वान आता है ठीक है तो इसके पॉसिबल जो स्केयर रूड जब इसकर निकालेंगे तो पॉसिबल यह यूनित डिसलिट जो उसके आने वाले हैं वह वह भी हो सकता है और आपका 9 भी हो सकता है जैसे कि देखिं के आपका नंबर है 99,856 यहां पर आपका इनिट डीजेट पर नंबर है 6 अब आपने चेक करना है कोन से दो नंबर को मुल्टिप्लाई करकि आपका 6 आते हैं आपके कौन से नमबर आने के चांस है, इसके स्केयर रोड में, 6 भी आ सकता है, और आपका 4 भी आ सकता है, उसी तरह ये देखिए, 998001, यूनिट इसर पर आपका कौन से नमबर है, 1, तो 1 हमने अभी भी डिसकस किया, एक तो 1 इंटू 1 हो, तो भी यूनिट इसर पर 1 आता है, एक 9 इंटू 9 हो, that is 81, तो इसके यूनिट इसर पर आता है, 1 आता है, इसके पॉसिबल क्या बन सकते है, 1 और 9, और 5 हो जिसके लास्ट में, जैसे ये नमबर आपका इसके लास्ट में 5 है, तो 5, किसको मॉल्टिपाई करने के बाद, किसके यूनिट में आता है, 5, 5, 5 से 25, इसका एक ही option आएगा, that is 5, next आपको question है, question number 2, यहाँ पर बोला गया है, question number 2 में, कि बिना calculation आपको बताना है, इन में से कौन से number है, जो perfect square नहीं है, तो हमने वही method जो पिछे apply कर रहे हैं, वो number जिसके लास्ट में, 0, 1, 4, 5, 6, 9 आता हो, वही perfect square होते हैं, जो कि हमने 6.1 में भी discuss किया था, बस चेक कीजिए, यहाँ पर देखिए, इसके unit design में 3 है, यह perfect square नहीं होगा, इसके unit design में आपका 8 है, यह भी आपका perfect square नहीं होगा, इसके unit design में आपका 1 है, तो यह perfect square हो सकता है, क्योंकि one जो है, दो नम्ब, कौन से दो number का multiply करके आता है, देखिए यहाँ प में क्या आया है, वान आया है, और जो next three parts, जो इसके, वो इसके क्या नहीं है, perfect square नहीं हो सकते, next question number 3 है, यहाँ पर आपको क्या करना है, square root निकालना है, hundred of 139 का वाइधा method of repeated subtraction, इस method से आपको इनके square root निकालना है, तो आपको बता दे, method of repeated subtraction में क्या होता है, आपने successive यह वो से continuous, add natural number जो होते हैं, उनको subtract करते जाना है, subtract step by step, और जिस step पे आजाके, आपने काउंट करना है, कितने step के बाद आपका आपका, आपने step काउंट करने है, वो ही इसका square root होगा, number का, देखिया, यह solve करते हैं, जैसे हमारे पास है hundred, तो आपको पता है, मैंने बोला, odd natural number जो है, वो आपने क्या करना है, subtract करना है, तो कहां से start होते है, वान से start होते है, मैंने किया, hundred minus one, 99 आया, अगला, आपका odd number है, three, 99 में से three minus कीजिए, 96 आया, अगला odd number आपका five है, 96 में से five minus कीजिए, 91 आया, 91 में से seven, seven के बाद nine, nine के बाद eleven, 11 के बाद 13, 13 के बाद 15, 15 के बा three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten step होए, तो आपका जो square होगा, hundred का, वो ten होगा, उसी तरह 169 का भी आपने find करना है, 169 में से one minus करना है, जो बचेगा, उसमें से three minus करना है, जो बचेगा, उसमें से five, so on seven, nine, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 13, 25, देखें, यहाँ पर zero आगया, टोटर कितने step बने हैं, य इसका मतलब कि आपका जो, sorry, square root है 169 का वो आपका क्या आएगा, 13 आएगा, क्योंकि यह सक्सी से subtraction जो थी कितने step में complete होई, 13 में तो इसका square root क्या होगा, 169 का 13 ही होगा, तो इस तरह से आप रिपीटर subtraction में अधर से क्या कर सकते हैं, square root find कर सकते हैं, next है आपका question number four, आपक numbers को उनके product में लिखना है, पहले सबसे पहले, देखी जैसे कि आपका 729 है, ठीक है, आपने इसका square root find करना है, तो सबसे पहले 729 के आपने prime factors निकालने का तरीका क्या है, जैसे कि 729 से divide होगा नहीं, prime number two है, सबसे चोटा क्योंकि और number two से divide नहीं होगा, तो 3 से start कि हमने, 3 से 29 तक 1 ना आ जाए, तो यह आपने क्या करना है, यह आपका 729 किसके को ला गया, 3 आया, आपका 6 ताइम, 3 इंटु 3, इंटु 3, इंटु 3, इंटु 3, ठीक है, अब आपने निकालना है, इसका square root, तो जब आप square root के number के अंदर इनको लिखेंगे, आपने 2, 3 की जगा एक वर बहर आजाता है, क्योंकि रूट में से बाहर निकालना है, ठीक है, दो 3 हो तो एक आता है, बहर, नेक्स, दो 3 कभी एक और बहर आगया, नेक्स, दो 3 कभी एक और बहर आगया, 3, 3 is a 9, 3 is 27, तो इसका मतलब का square root of 729 कितना आ गया, 27, उसी तरह से आप next कर निकाल सकते हैं, य बहर भी आजिए, क्योंता है, 25 बहर निकालना है, विह बहर निकालना है, ऩ़से नहीं हमें, हमें, 5 इतनी बहर निकालना है, exist हो गया इसी तरह देखिए 1764 का निकालेंगे इसके मैंने प्राइम फेक्टर निकाले हैं पहले टूसे हो जाएगा दो स्टैप तक उसके बाद पोर फुटी बाद बाद लृट से हो गया यह और नम्बर हो गया तो नहीं हो गया तो थी से हो गया तो अब लो तो बार था एक बहर पार अगया तो नो यह ने तो इसका स्टैप स्केर रूट क्या हो जाएगा 1764 का डाट इस 42 नेक्स्ट आपका नंबर है 4096 सेम प्रोसीजर है 4096 आपका इवन नंबर है देखिए ये टू से लास्ट तक टिवाइड हो गया अब जब तक करोगे इसके टू से हो जाएगा अब तू यहां पर कितनी बार था 12 वार आया है टूटल 12 वार है तो बाहर कितनी बार आएगा 6 ट टू को जब 6 वर मल्टिप्लाई करो तो 64 आगया तो 4096 आपका किसका स्केर रूट हो गया आपका 64 का नेक्स्ट आपका 7744 इसको जब हमने इसके प्राइम प्रेक्टी यह देखिए निखा लें यहां इस टैप तक 2 से डिवाइड हो गया आगे नहीं हो रहा था तो आपका फ 7744 का क्या स्केर रूट आ गया एटी एट नेक्स्ट आपका है सिक्सपार नंबर आपका 9604 इसी से मैथर से देखिए पहले दो बार टू से हुआ कि इवन नमबर था आगया आपका 7 से 4 टाइम हुआ सॉल करके आपका आगया 98 से मैथर चल रहा है से तरीके से आपने इनका क से हो गया 7 से दो बार हुआ उसके बाद 11 से डिवाइड होगा तो यह आपका आगया इसी तरह से मैथ प्राइम निकालते जाना है और इसके रूट करते जाना है जितने टाइम आपका नंबर रूट के अंदर आता उससे हाफ टाइम उसको बाहर लेके जाना अगर रूट मे शिक्स टाइम है तो बाहर आके थी टाइम सा जाएगा उसी नंबर का नेक्स्ट आपका टैन पार्ट से डोटल आप इसको इसको आज कर सकते हो जिस प्राइम प्राइम प्रक्रेश्च करने आप निकालने हैं यहाँ पर आपने कोशित नंबर फाइव है इन सभी नंबर के यहां पर आपको देखिए six part देगे हैं आपको वह smallest whole number निकाल रहा है जिसको आप इन नमबर से multiply करो तो यह क्या बन जाए perfect square number नहीं है आपने इनको बताना ही कौन से smallest हो नमबर से इसको multiply करोगे तो यह आपके perfect whole square बन जाएंगे उसारी perfect square number बन जाएंगे perfect square number के बाद यह भी बताना है कि square root क्या है जो नमबर आपने बनाया है उसका square root क्या है तो बेस्ट मैथ्ट आपका इसका factorization method जो हम कर रहे था भी 252 के हमने निकाले factors देखिए यहां पर यह आपके factors निकाले है देखिए तो भी दो बार बाहर यहां से 3 एक बाहर बाहर यहां से 7 बाहर आगए 7 321 21 इंट टू आपका 42 अब इसका square root क्या हाग है नमबर का 42 सेम देखिए second part में 180 है जब आपने इसके प्राइम factor निकालने है 2 भी दो बार है 3 भी दो बार है 5 एक बार है इसका पेर नहीं है आपने इसका प्राइन के लिए इस नमबर को मुल्टिप्राइब कर दिया 5 के साथ यह बन जाएगा आपका perfect square क्योंसा 900 900 का square क्या होता है 30 होता है नेक्स्ट आपका नमबर है 1008 जब आपने इसके प्राइम factor निकाले देखिए यह भी पेर में है यह भी पेर बन गया यह भी पेर बन गया लेकिन 7 का पेर नहीं है इसको हमने क्या करने के लिए हम इस नमबर को किस साथ मुल्टिप्लाइब करेंगे त्री किसा मॉल्टिप्लाइब कर देंगे वह आपका नमबर आगे 6084 अब इसका रूट भी निकालना है त्री दो बार है एक बार बाहर दो इसका निकालना है ठीक है ठीक हिए ठीक रूट है एक बा बाहर दो बार बार है एक बार आएगा 13,3 जा 39-39-2078 तो यह किसका स्केर रूट हो गया आपका पर next part solve कर सकते हैं जैसे आपका यहां था 1458 था जब AUpने एह पैर बनाएं देखिए त्री यहां पर भैरmen है जाहिए जाह पिसको करना पड़ेगा मुल्टिप्लाइब केर से पुझे करने के बाद की यह देखितु का पेर है टुका पेर है यह भी टूका पेर है यह फोर जाहिए था एक और थिरी के साथ हमने कर दिया नंबर आपका आगया तू 3 पर नमबर है वह पर बन जाएगा सेम नमबर 6 है वहाँ पर multiply करना है यहाँ पर divide करना है इसमें पूछा है कोंड से smallest whole पर एकस्ट है डिवाइड करना है तो आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिए तो इसमें आपको बन जायेंगे यह चाहिए नहीं हमें कुछ नहीं करना हमें डिवाइड करना इस नंबर को क्या बनाना है जब मैंने इस नंबर को क्या बनाया 13 से डिवाइड किया तो आपको अंसरा है 225 225 का स्केर हो क्या आएगा एक वार 3 एक वार 5 35 सा 15 इसी तरह से आप इसके नेक्स पार्ट भी सॉल्व से कर सकते हैं जैसे 396 है यहां पर देखिए यहां पर करोगे इस नंबर को डिवाइड करोगे 5 के साथ जब आपने 5 के साथ डिवाइड किये तो आगे 529 529 था तो यहां पर नंबर कांट सा सिर्फ 23 तो 23 ही या न यह किसका स्केर हो गए आपका 23 का इसकेर रूट जो है 23 है नेक्स भी पार्ट था का 2800 जब आपने इसके प्रायम फेक्टर निकाल लेए यह देखिए टू पेर में है यहां पर भी टू पेर में है 5 भी पेर में आगे 7 अकेला था अब 7 एक्स टा है 7 से डिवाइड कर दीजिस नंबर का आपका अंसर है 400 400 किसका स्केर उट होगा 2 multiply 2 multiply 5 20 में नंबर है 1620 जब आपने इसके प्रायम फेक्टर निकाले यह आगे टू भी पेर में है त्री पेर में है लेकिन 5 पेर में नहीं है यहां पर प्राइम फेक्टर 5 का कोई भी पेर नहीं है इसलिए हम क्या करेंगे इसको डिवाइड कर देंगे किसके साथ 5 के साथ आपका नमर आगे कि स्टूडेंट्स ने क्लास 8 पे स्कूल के वो डिवाइड कर रहे हैं रुपीस 2401 सभी ने मिलके डिनेट की हैं सभी स्टूडेंट्स ने किसके लिए प्राइम मिनिस्टर नैशनल रिफ फंड में हर एक स्टूडेंट इतने पैसे दे रहा है जितने नमबर है 2401 लेकि टोटल मणी डिनेटेट आपको कितनी दिया 2401 तो आपको पता नम्ब्रा स्टूडेंट्स इन्टू मणी करेंगे आप तो इककुल सुआ जाएगा टोटल मणी जो भी दी गई है तो एकस इंटू आपका क्या हो जाएगा एक स्क्राइब कर दो बार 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 अगया किसका बन गया 49 जिसका मतलब क्लास की अंदर टोटर स्टूडेंट्स कितने हैं 49 है और हर एक स्टूडेंट्स कितने दिनों कर रहा है यहां पर 4049 रुबीज डोनेट कर रहा है तभी 49 इंटो 49 एक कुछ टॉन्टी पॉर हंडर वन हो गया नेक्स्ट आपको कोशिन नमबर एट है 2025 प्लांट्स हैं उनकों प्लांट लगाया गया है गार्डन के अंदर इस तरीके से लगाया गया है कि हर एक रो में इतने प्लांट्स हैं कितने नमबर प्लांट्स हैं अगर रोग सेवन हैं तो हर एक रो में 10 प्लांट्स हैं अगर आप 10 प्लांट्स हैं यह रोज निकालना यहां पर टो आपट कर लो चो प्लांट में है । यह सो अब आपने इसके निकाल लोग प्राइम फेक्टर्डरिशन से यह निकाला प्राइम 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 फट्राइशन पर देखिये थी इसका मतनल नंब्र आप प्लन्ट सो में के बोला गया गाना है तो कि हाइण करना है जो हो इन सभी दालना है आपने उनका LCM ठीक है LCM आपका 4 9 10 का आपका आएगा 180 अब आपको पता है LCM हम कैसे find करते हैं जैसे आपका यह है 4 भी ले लिजिए 9 भी ले लिजिए तो क्या था आपका 10 तो से start कर दीजिए इसे हम इसे side पर करते हैं यह था आपका 4910 तो सबसे पहले even number का कीजिए 2 तो दू दा 4 9 का 9 रहेगा 2 5 देन अब 2 ही रहे गया तो से divide होगा 2 वां दा ना इन का 9 आ गया 5 का 5 रहेगा 3 1 3 3 3 9 5 का 5 रहेगा अब 3 के साथ फिर से डिवाइड करोगे तो 3 1 3 1 5 के साथ डिवाइड करना पड़ेगा 5 3 15 15 3 45 45 290 92 तो इस तरह से यह आपका प्राइम निकाले 180 के देखें यहां पर यहां पर यहां पर नंबर आ गया तो 900 नाइन हंडड़ आ गया तो 900 ही वही स्केर नंबर है जो डिवाइड होगा आपका इसके देख सकते हैं अगर हमें इसको डिवाइड कर दूंगी 5 के साथ आपका नंबर बचेगा तुडू जो जो ट्वाइड होगा 9 से डिवाइड हो जाएक लेकिन 10 से डिवाइड नहीं होता थिक है तो आपका नंबर किस से डिवाइड होना चाहिए यह तीनों से इसको ताकि वो डिवाइड किसे होना चाहिए 10 से भी डिवाइड होना चाहिए इसके बाद आपका कोशन नंबर 10 है वो भी से डिवाइड होगा 8 15 और 20 से तो सबसे पहले जब आप इनका निकाल लेंगे तो आपका आएगा 120 मैंने अभी भी आपको बताया था लस्म कैसे न 5 का 5 रहेगा 5 से कीजिये 5 1 जब 5 3 जबच की त्री फाइटीं टू जब 10 अपको 60 60 तो यह नंबर आपको आगया 120您s बाइब करना है अगर आप इसको डिवाइड कर देतो तो तुटू जा एट त्री जा त्वेंटी फॉर इडिवाइड से डिवाइड हो जाएगा त्वेंटीफोर लेकिन नाहीं से डिवाइड होका नाहीं तो इसलिए हमें 5 को पेर में बनाने के लिए क्या गरना बढ़ेगा एक और 5 से मल्टिप्लाई करना बढ़ेगा तो मैंने इसको एक और 5 से मल्टिप्लाई किया तो नमबर आपका आगया 3600 3600 जो था वो डिवाइड होता आपका 8 से 15 से 20 से तो यह था आपके एकसा 6.3 का सुलिशन आई हो कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शियर कीजिए जो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताक कि आपको मेरे लेटेस वीडियो जो है वो टाइब टाइम मिलते रहें आज के लिए इतना ही थैंक यू